हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों आप सभी लोगों की काफ़ी ज़्यादा क्वेरी आ रही थी कि जो जिला पंचायती राज विभाग के अंतर्गत नियुक्ति की जानी है कनीय अभियंता और कंप्यूटर ऑपरेटर की, इसमें एग्जाम किस तरह से होगा और सिलेबस क्या रहने वाला है, किस तरह से यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा, उससे संबंधित बहुत सारी क्वेरी आ रही थी। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए यहाँ पर अलग से वीडियो सेपरेट बना दूँ ताकि आप अच्छे तरीके से समझ सकें कि इसमें आखिर प्रोसेस क्या रहने वाला है। तो मैं यहाँ पर एक विज्ञापन लिया हूँ, आप किसी भी जिले का विज्ञापन उठाइएगा तो आपको सब में एक ही तरह का विज्ञापन, नियम और शर्त और योग्यता रखी गई है और जो प्रक्रिया है सब में एक तरह की है। तो इसलिए आप इसलिए हमने यहाँ पर आ, किसी एक विज्ञापन को उठाया है और किसी भी विज्ञापन को देखिएगा तो नियम और शर्त जो है वो एक ही तरह से है। तो हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में देखेंगे कि आखिर क्या योग्यता रहने वाली है, कैसी आपके यहाँ पर एग्जाम ली जाएगी। तो दोस्तों अगर आप JL-JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, ये विज्ञापन यहाँ पर जारी किया गया है और यहाँ पर जो वांछित योग्यता यहाँ पर रखी गई है, क्वालिफिकेशन जो रखा गया है और चयन की प्रक्रिया है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो इसमें क्या क्या पूछा जाएगा आपसे, किस तरह से नंबर दिए जाएंगे, वो चीज़ को यहाँ पर समझ लीजिए तो आपके लिए आसान हो जाएगा। बहुत कोई मुश्किल कार्य यहाँ पर नहीं है, बहुत ज़्यादा आपको तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर जो रखी गई है जो प्रक्रिया है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो जो चयन की प्रक्रिया रहेगी वो यहाँ पर देख लीजिए, जिला स्तरीय पर चयन समिति द्वारा अभ्यर्थियों के चयन के संबंध की अनुशंसा की जाएगी और जिला स्तरीय चयन समिति में निम्नलिखित सदस्य होंगे। तो एक सदस्य बनाया जाएगा और ये सभी लोग सदस्य मिलकर आपको यहाँ पर मार्क्स देंगे, अंक देंगे और जांचेंगे, परखेंगे। तो उसमें कौन कौन से सदस्य होंगे यहाँ पर देख लीजिए, अध्यक्ष रहेंगे वो उपायुक्त रहेंगे, डीसी जो होंगे वो यहाँ पर अध्यक्ष रहेंगे, उप विकास आयुक्त रहेंगे सदस्य के रूप में, निदेशक डीआरडीए के रहेंगे, ठीक है, जिला ग्रामीण विकास अभिकरण के यहाँ पर निदेशक जो रहेंगे, डायरेक्टर जो रहेंगे जिलावार, वो यहाँ पर शामिल रहेंगे, जिला पंचायत राज प्राधिकारी के संयोजक रहेंगे और कार्यपालक अभियंता जो होंगे वो सदस्य यहाँ पर रहेंगे और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए नामित कोई भी जो उपायुक्त जिन्हें मनोनीत करेंगे वो सदस्य के रूप में रहेंगे। यही लोग यहाँ पर समिति में बैठेंगे और चयन करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए कि मेधा सूची जो है वो किस प्रकार आपके यहाँ पर तैयार की जाएगी, ठीक है। मेधा सूची जो है यहाँ पर किस प्रकार जो है वो तैयार की जाएगी। तो सभी पदों के लिए खुला विज्ञापन के माध्यम से यहाँ पर आवेदन पत्र जो है आमंत्रित किए गए हैं। तो उसके उपरोक्त प्रारंभिक मेधा सूची में शामिल अभ्यर्थियों को विषय अभियंत्रण ज्ञान हेतु जांच परीक्षा में सम्मिलित होना अनिवार्य होगा। तो आपका यहाँ पर एग्जाम भी होगा, या कनीय अभियंता अगर आप यहाँ पर आवेदन किए हैं कनीय अभियंता के लिए तो वो आपका वो जो कनीय अभियंता संबंधित जो ट्रेड है उससे संबंधित यहाँ पर जाँच आपका किया जाएगा, एग्जाम लिया जाएगा और ये कितने मार्क्स का होगा वो भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पर अगर आवेदन कर रहे हैं तो टाइपिंग आपको यहाँ पर आना जरूरी है। तो यहाँ पर देख लीजिए 100 नंबर का आपका टोटल यहाँ पर जो है वो मार्क्स रहेगा, जिसमें कि अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता अगर आपको है तो यहाँ पर 50 अंक आपको दिए जाएंगे। वांछित योग्यता, वांछित योग्यता भी कही गई है, तो अगर वो भी आपके पास यहाँ पर है तो 10 अंक दिए जाएंगे। इस तरह से आप यहाँ पर जो है आपका मार्क्स दिया जाएगा, यानी कि आपको अगर अनिवार्य योग्यता है, शैक्षणिक योग्यता है तो 50 अंक तो आपको ऐसे ही मिल गए, ठीक है। वांछित योग्यता तो आपको यहाँ पर 10 अंक मिल जाएंगे। और अगर अनुभव है, जो पहले से कार्य कर चुके हैं, उनको एक्सपीरियंस है, तो वहाँ पर 30 अंक दिए जाएंगे, ठीक है। जो प्रीवियस ईयर से पिछले वित्त आयोग के अंतर्गत कार्य कर रहे हैं तो उनको यहाँ पर 30 अंक जो है वो दिया जाएगा। विषय ज्ञान ज्ञान का जो यहाँ पर परीक्षा होगा, यही यहाँ पर आपका एग्जाम होना है 5 तारीख को। 5 तारीख को आपका ये एग्जाम होगा, 10 नंबर का होगा। तो जो कनीय अभियंता है सिविल से उनका ट्रेड होगा और यहाँ पर सिविल ट्रेड होगा तो उससे संबंधित 10 नंबर के आपसे यहाँ पर जो है वो एग्जाम में पूछा जाएगा। 10 नंबर का आपका जांच परीक्षण किया जाएगा। और यही इसी 10 नंबर में, ठीक है, इसी 10 नंबर में जो कनीय अभियंता होंगे और जो लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर होंगे, दोनों का ही 10 नंबर का होगा। और कंप्यूटर ऑपरेटर में 10 नंबर का यहाँ पर जो है वो टाइपिंग होगा, ठीक है। टाइपिंग अगर आपको यहाँ पर आती है तो इसमें यहाँ पर आपको 10 नंबर से अंक यहाँ पर दिए जाएंगे टाइपिंग के लिए, ठीक है। तो कनीय अभियंता के यहाँ पर 10 नंबर का एग्जाम आपका लिया जाएगा, ठीक है। जो संबंधित ट्रेड है उससे कुछ कुछ आपसे बेसिक चीज़ें यहाँ पर पूछे जाएंगी। और जो लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए आवेदन करेंगे उनको 10 अंक का यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट में यहाँ पर नंबर दिया जाएगा, अंक दिया जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर कुल 100 अंकों का जो है वो मेधा सूची तैयार की जाएगी। इसमें से कितने अंक आपको आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं। टाइपिंग में यहाँ पर एक चीज़ है कि आपको टाइपिंग या फिर कनीय अभियंता में ये 10 नंबर है, उसमें से कम से कम क्वालिफाई करने के लिए किसी भी अभ्यर्थी को 4 अंक यहाँ पर लाने अनिवार्य होंगे, या कनीय अभियंता हो या फिर लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर हो, 10 में से 4 अंक आपको कम से कम लाने हैं, 40% अंक लाने हैं। और सभी को ऐड करके भी आपको 40% यहाँ पर कम से कम अंक लाने हैं, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, ओवरऑल भी आपको 40% अंक लाने हैं और इस 10 अंक में से आपको यहाँ पर 40% अंक लाने हैं, ठीक है। कम से कम यहाँ पर क्वालिफाई करने के लिए जो जांच परीक्षण यहाँ पर किया जाएगा उसमें से कम से कम आपको यहाँ पर 4 नंबर लाने हैं 10 नंबर में, ठीक है। तो बेसिक चीज़ पूछा जाएगा यहाँ पर कनीय अभियंता के लिए, जिस भी संबंधित से ट्रेड आपका यहाँ पर सिविल है तो सिविल से यहाँ पर प्रश्न रहेंगे और जो टाइपिंग के लिए यहाँ पर होगा उनका टाइपिंग दक्षता यहाँ पर जाँच किया जाएगा।
ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर भी सेम चीज़ है, जो लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पर जो आवेदन किए हैं। तो ये सभी जिलों में एक ही तरह से यहाँ पर जो है वो आपका यहाँ पर जो है देख लीजिए कंप्यूटर ज्ञान यहाँ पर होगा। ठीक है, हो सकता है कि यहाँ पर कंप्यूटर से संबंधित आपको क्वेश्चन कुछ पूछ लिए जाएँ। ठीक है, तो आप उसकी भी तैयारी करके जाइए और टाइपिंग टेस्ट भी आपका यहाँ पर जो है वो लिया जाएगा। इसमें से भी आपको चार अंक लाने हैं जो कम लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए आवेदन किए हैं। ठीक है, तो इसमें अब कोई भी आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा कि सिलेबस क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरह से आपका सौ अंक का मेधा सूची जो है वो तैयार किया जाएगा। ठीक है, तो आपको कुछ भी ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक चीज़ आप यहाँ पर कंप्यूटर से संबंधित यहाँ पर जो लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए हैं तो उन वो यहाँ पर पढ़ लें। और टाइपिंग अगर उनको आती ही होगी, क्योंकि लेखा लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर का है तो टाइपिंग आपको आना कंपलसरी है। तो ये दोनों चीज़ आप यहाँ पर कर लीजिए। और जो कनीय अभियंता है वो सिविल ब्रांच से जो भी बिलोंग करते हैं तो वह संबंधित ट्रेड से कुछ कुछ यहाँ पर अपनी बेसिक नॉलेज जो है वो रिवीजन के तौर पर कर सकते हैं। ठीक है, वही आपसे एग्जाम में दस अंक का पूछा जाएगा। ठीक है, तो अब चीज़ें जो है वो क्लियर हो गई है आपके दिमाग में, आ, कुछ भी डाउट नहीं रहा होगा। डाउट डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। और उम्मीद करता हूँ कि इसमें सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई आपको जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।